हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ निर्मला। मेरे किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। त्यौहार पर मीठा खाने का मन सबका करता है, लेकिन हम ये भी कोशिश करते हैं कि चीनी और मैदा जैसी खाने की चीज़ों को अवॉइड किया जाए। तो आज मैं आपसे शेयर करूँगी ऐसे मीठे की रेसिपी जिसके लिए ना ही आपको मैदा चाहिए होगा और ना ही चीनी। एकदम कम समय में बहुत ही टेस्टी मिठाई बनकर तैयार होगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये नए तरीके के शक्करपारे पसंद आए तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। इन टेस्टी शक्करपारों को बनाने के लिए हम इस्तेमाल करेंगे सूजी। तो यहाँ पर बारीक मोटी कोई भी सूजी आप ले सकते हैं क्योंकि हमें सूजी को पीसना ही है। तो इस मेजरिंग कप को मापकर मैं तीन कप सूजी ले रही हूँ। आप मेज़रमेंट के लिए कोई भी गिलास या कटोरी सेट कर सकते हैं। तो ये तीन कप मैंने सूजी डालकर बढ़िया से इसे ग्राइंड कर लिया है। तो इस तरह से सूजी का फाइन पाउडर बनकर के तैयार होगा तो शक्करपारे का टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आएगा। अब इस सूजी के पाउडर को हम एक मिक्सिंग बोल के अंदर ट्रांसफ़र करेंगे और जो शक्करपारे होते हैं वो बहुत ही बढ़िया खस्ता बने, इसके लिए इसमें डालेंगे मोइन। मोइन के लिए या तो डालें तेल या फिर डालें घी। तो यहाँ पर इस मेजरिंग कप को माप कर मैं एक तिहाई कप तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ, लेकिन ये जो तेल है ना उसे हम हल्का सा गर्म कर लेंगे। थोड़ा सा गर्म करके जब हम तेल इस्तेमाल करते हैं तो शक्करपारे और भी ज़्यादा खस्ता बनते हैं। तो तड़का पैन के अंदर डालकर मैंने तेल गरम कर लिया है और तेल ज़्यादा गर्म भी नहीं लेना है। अब तेल हल्का गर्म है तो इसे पहले चम्मच से मिक्स कर लेते हैं। चम्मच को हटा करके अब हम क्या करेंगे, हाथ की सहायता से इसे बढ़िया से मिक्स करेंगे ताकि तेल का सारा मॉइस्चर इस सूजी के अंदर आ जाए। अब जब मिक्स करते जाएँगे तो बहुत ही बढ़िया मॉइस्चर सूजी में आ जाएगा तेल का। साथ ही इस तरह से जब हम सूजी को होल्ड करेंगे तो ये होल्ड भी होने लगेगी। अब इसका आटा लगाने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे दूध। दूध से इसमें टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। आप चाहें तो पानी भी ऐड कर सकते हैं। तो ये मैंने एक कप नॉर्मल टेम्परेचर का दूध लिया है और यदि दूध कम पड़ जाए आटा लगाते समय तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लें। तो बस इस तरह से हम दूध डालते हुए इसका टाइट आटा लगा करके तैयार कर लेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं इन्हें मीठा बना रही हूँ, लेकिन यदि आप इन्हें नमकीन रखना चाहते हैं तो आटा लगाते समय इसमें नमक, थोड़ी सी काली मिर्च, अजवाइन, कसूरी मेथी वगैरह भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर आटा लगाकर मैंने तैयार कर लिया है और अब सूजी फूल कर अच्छे से सेट हो जाए इसके लिए इस आटे को हम 10 मिनट के लिए कवर करके रख देंगे। तो यहाँ पर जब तक सूजी थोड़ा रेस्ट ले रही है हम क्या करेंगे, इसकी चाशनी बना लेंगे। चाशनी बनाने के लिए मैं इस्तेमाल कर रही हूँ गुड़। तो ये मैंने एक कप गुड़ लिया है।
और इसी कप को मापकर एक कप हम पानी ले लेंगे। तो पानी जब हम ज़्यादा नहीं डालेंगे तो हमें बहुत ज़्यादा देर इसे नहीं पकाना पड़ेगा। बस गुड़ अच्छे से मेल्ट हो जाए, फिर दो तीन मिनट इसे और बॉईल कर लें तो एकदम परफेक्ट चाशनी बन करके तैयार हो जाएगी। इसके लिए हमें बस चिपचिपी चाशनी ही चाहिए होगी, ज़्यादा तार वाली जो चाशनी हम बनाते हैं ना वो नहीं चाहिए। तो गुड़ बढ़िया से मेल्ट हो गया है और दो से तीन मिनट हो गए हैं इसे इस तरह से उबलते हुए। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें फ्लेवर के लिए एक चम्मच सफ़ेद तिल भी ऐड करेंगे। तो तिल को ऐसे ना डालकर थोड़ा सा लो फ्लेम पर रोस्ट करके लें, तो इससे तिल का फ्लेवर इनके ऊपर बहुत ही अच्छा लगेगा। तो ये मैंने तिल को हल्का सा रोस्ट कर लिया है और अब इस चाशनी के अंदर इसे ऐड कर लेंगे। गैस का फ्लेम मैंने ऑफ कर दिया है। अब तिल के साथ साथ मैं इसमें थोड़ी सी Kalonji भी ऐड कर रही हूँ। तो इससे शक्करपारों के ऊपर जब ये दिखाई देंगे तो देखने में शक्करपारे बहुत ही सुंदर भी लगेंगे। अब फ्लेवर के लिए इसमें इलायची पाउडर ऐड कर लेंगे और सारी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स कर लेते हैं। तो इस तरह से जब हम चाशनी बनाते हैं और ऊपर जब शक्करपारों की इसकी कोटिंग होती है तो शक्करपारों पर ये देखने में बड़ी ही अच्छी लगती है। अब इस तैयार की गई चाशनी को एक बार हम साइड में कर देते हैं और पहले हम शक्करपारों के लिए इनकी जो शेप है वो कट करेंगे। तो जो आटा हमने रखा था वो बढ़िया सेट हो गया है। फिर से इसे थोड़ा सा मसल लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए बढ़िया से मैंने मसल लिया है आटे को और अब इस आटे में से हम दो हिस्से तोड़ लेंगे ऐसे। तो दो बड़े बड़े इस तरह से हमने हिस्से तोड़ लिए हैं। अब एक हिस्सा उठाएँगे, आटे को इस तरह एक साइड में अंदर की ओर टक करते जाएं और इस तरह से ये देखिए थोड़ा सा अंदर फोल्ड कर लें तो इससे क्या होता है, बेलना इसे बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाता है। तो बस इसे मैंने किया है थोड़ा सा फ्लैट और अब एक फ्लैट सरफेस पर हम इसे बेल लेंगे। बेलते समय इस पर आपको आटा तेल कुछ भी नहीं लगाना पड़ेगा, बहुत ही आराम से ये बेला जा सकता है। तो देखिए इसे एकदम पतला बना करके हमने तैयार करना है। तो यहाँ पर अच्छे से मैंने इसे बेल लिया है। अब बेलने के बाद इसे हम कट कर लेंगे। तो इस कटर से मैं इसे काट रही हूँ, आप चाहें तो नाइफ़ की हेल्प से भी काट सकते हैं। मैं इसे डायमंड शेप में काट करके तैयार कर रही हूँ, आप अपनी मनपसंद की कोई भी शेप में इसे काट सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए बहुत ही इजीली ये कट रहा है और सूजी से जब हम ये शक्करपारे बनाते हैं तो वो ज़्यादा क्रिस्पी भी बनते हैं और साथ ही उसे हैंडल करना काफ़ी ज़्यादा आसान होता है। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, इस तरह से छोटी साइज़ के डायमंड शेप के पीसेस मैंने काट करके तैयार कर लिए हैं। अब ये जो पीसेस हैं इन्हें किसी भी थाली में, बर्तन में आप रखते जाएं, ये आपस में ज़्यादा नहीं चिपकते हैं और यदि चिपक भी गए हैं ना तो जब आप इन्हें फ्राई करेंगे तो ये अपने आप ही सेपरेट हो जाएंगे। तो ये लीजिए, इस तरह से सारे आटे से मैंने ये डायमंड शेप के पीसेस काट करके तैयार कर लिए हैं और थोड़ी सी सूजी से ढेर सारे शक्करपारे बन करके तैयार हो जाते हैं।
अब इन्हें फ्राई करने के लिए मैंने कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है। आप इन्हें घी में फ्राई करना चाहते हैं तो घी में भी फ्राई कर सकते हैं। तेल का टेम्परेचर चेक करने के लिए इस तरह से एक पीस पहले डाल कर देख लें। ये तुरंत ही यदि झाग के साथ ऊपर आ रहा है यानी तेल का टेम्परेचर एकदम परफेक्ट है। फिर ये कुछ पीसेस हम इस तेल में डाल देंगे और थोड़ा सा इन्हें ऐसे चला देंगे तो ये बहुत ही इजीली अलग-अलग हो जाएंगे और कुछ ही सेकंड में ये फ्राई भी हो जाते हैं। तो इस तरह से अलटते पलटते हुए थोड़ा गोल्डन कलर आने तक हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। ये बहुत ही जल्दी से भी फ्राई हो जाते हैं और बहुत ही बढ़िया फूलते भी हैं। तो इस तरह से देखिए कितने सुंदर शक्करपारे बन करके तैयार हुए हैं। इन शक्करपारों को यदि आप मीठा भी नहीं करते हैं और सिर्फ आटा लगाते समय नमक डालकर भी इन्हें बनाते हैं तो भी ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगेंगे। इन्हें इस तरह के जाली वाले बर्तन में निकाल दें ताकि अपनी ही गर्माहट के कारण ये सॉफ्ट ना पड़े और बाकी के पीसेस भी इसी तरह से फ्राई करके हम तैयार कर लेंगे। और ये लीजिए फ्रेंड्स, मैंने सारे शक्करपारे बना लिए हैं। और अब इन शक्करपारों में मीठा फ्लेवर लाने के लिए जो चाशनी हमने बना कर के रखी है वो थोड़ी ठंडी हो गई है, तो इसे हल्का सा गर्म कर लें, ज़्यादा गर्म भी नहीं करना है। यदि शक्करपारों को तुरंत ही आप चाशनी में डाल रहे हैं तब तो चाशनी को गर्म ना करें, और यदि आप शक्करपारे एक साथ बना कर रख रहे हैं और वो ठंडे हो गए हैं तब इन्हें चाशनी में डालने से पहले चाशनी को थोड़ा सा गर्म कर लें, फिर गैस का फ्लेम ऑफ कर दें। फिर इन्हें इस तरह से बैचेस में डालते हुए थोड़ा सा चला लें, बस एक हल्की सी कोटिंग आ जाएगी गुड़ की चाशनी की इसके ऊपर, और फिर इन्हें निकाल लें। और इन्हें निकाल कर इस तरह के जाली के बर्तन में रखें ताकि हवा आर पार होती रहेगी ना, तो ऊपर की चाशनी इनके ऊपर सूख जाएगी और ये हल्के से मीठे भी हो जाएंगे। इस तरह से ये खाने में देखने में बड़े ही अच्छे लगते हैं। तो बस बाकी के शक्करपारे भी मैं इसी तरह से इस चाशनी में कोट करके तैयार कर लूँगी। और ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारे बहुत ही सुंदर फूले फूले शक्करपारे बन करके तैयार हैं, जो देखने में भी सुंदर लग रहे हैं और खाने में बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी हैं। तो फ्रेंड्स, आप भी ये शक्करपारे बनाएं और कैसे बने मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मैं फिर से मिलूंगी आपको एक ऐसी और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।